ते दोस्तों वेलकब टुमाइटी चनल आज के सुड़ी में मैं आप लोग के लिए एक बहुत ही सांदार बहुत ही इंट्रेस्टिंग मैध क्वेश्चन लेके आये हूं जो की आईक्यू टेस्ट पर राधायत क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को आप लोग जितना कम से कम सम तर पर और ता उतनी अच्छी मानी जाएगी हमें अक्सर साव्चन में देखने को मिलते हैं बच्चे जल्दबाजी में यनों को गलत कर दिते हैं तो कैसे मैं और कि एक और नमलते हैं तो आप कितना सेव कहला और आम खरीदेंगे कि षाव रुपय में 100 फल मिल जाए तो हमको 100 रुपए में 100 फल खरीदना है दोस्तों तो सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन को स्वाल करने के लिए हम लोग ये देखेंगे कि कम रुपए में ज्यादा फल कौन सा मिल रहा है तो देखें यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो हमको पता चलेगा कि एक रुपए में आपको 40 केले मिल रहा है मतलब कि केला अधिक मिल रहा है कम पैसे में तो देखें एक रुपए में अगर 40 केले मिलते हैं एक रुपए में कितने केले मिल रहा है? 40 केले तो दो रुपए में कितने केले मिल जाएंगे? दो रुपए में मिल जाएंगे हमें 80 केले देखिए अब हमारे पास रुपए कितने बचे हैं दो रुपए में 80 केले हमने खरीद ले हैं 80 फल हमें मिल गए और हमारे पास रुपए बचे हैं अब कितने 98 रुपए बचे हैं 98 रुपय में अब हमें केवल 20 फल खरीदनेते हैं तो तो अगर लोग 20 तो हम आम नहीं खरीद पायंगे के सहब आइंगे देखे अगर कि यह पर देखिए एक सेव का दाम कितना है एक एक सेव मिलता है कितने रुपए में पांच रुपए में तो हमें 19 सेव कितने रुपए मिल जाएंगे 19 सेव हमें मिल जाएंगे 19 multiply by 5 equal to 95 रुपए में अब देखिए हमारे पार कितना रुपए हो गया देखिए 95 और 97 रुपए हमारे पास 97 रुपए के हमने total फल खरीद लिए और 80 कितने फल हमने खरीद है 90 और 19 प्रहुण 59 फल भी हमने खरीद लिए लिए तो अब हमें क्याओं खरीदना है एक फल खरीदना है कितने रुपए में तो तीन रुपए में हम आम हमने खरीद लिया को तो देखे अब हम लोहं क्या-क्या को खरीदारी कर लिया देखे देख सबसे पहले अब लोह ने खरीदा कि डोhटाइ में के असी केला है फिर हम लोह ने क्या करिदा कि 25 भी में 95 रुपए में 19 सेव खरीदे हम लोगों ने उसके बाद हम लोगों क्या खरीदा 3 रुपए में एक आम खरीदा अब देखे इसको हम लोग टोटल कर लेंगे तो देखे 95 और 2 97 रुपए हो गया 97 और प्लस 3 कितना हो गया 100 रुपए हो गया और 100 रुपए में हमने कितने फल खरीद लिया देखे 80 प्लस 90 99 हो गया 80 प्लस 90 99 हो गया प्लस 1 कितना हो गया 100 100 फल खरीद लिया देखे 100 रुपए में 100 फल हम लोगों ने बहुत ही आचानी से खरीद लिया तो ऐसे क्वेस्टिन को इस तरीके से हम लोग बहुत ही आठानी से स्वाल कर सकते हैं बहुत ही आसान मेथेड़ है सबसे पहले हमें ऐसे गुश्यन में यह देखना है कि कम रुपय में हमें ज्यादा फल कौन सा मिल रहा है उसके बाद हम लोग को step by step solve करते जाना है बहुत यह असानी से question को हम लोग solve कर सकते हैं तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें ऐसे ही सांदार interesting वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगे Thanks for watching friends